प्रिस्क्राइब करें दैस्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बैल आइकन को जरूर दबाएं हेलो दोस्तों आपका अपने परिवार दैस्पीड स्टडी पर स्वागत अभिनंदन है और आज हम लोग जो है उसी क्रम में आगे बढ़ेंगे और मैंने कहा दोस्तों कि अगर आप जो है अभी तक नहीं पढ़ें हैं कोई बात नहीं आज से लग जाएए आज से दिन रात एक कर दीजे दोस्तों 40 दिन का हम लोगों का सफर रहेगा 40 दिन का हम लोगों का सफर रहेगा और 40 दिन में पूरा एकदम धुआ धुआ होना चाहिए दोस्तों याद रखिएगा एक सारी सुनाता हूँ आपको सुन लिजेगा बदल जाओ वक्त के साथ या तो वक्त को बदलना सीखो दोस्तों दो चीज हो सकती है या तो आप वक्त के साथ बदल जाओ और या तो वक्त को बदल दो दोस्तों क्योंकि मजबूरियों को मत कोसो मजबूरियों को मत कोसो हर हाल में चलना सीखो तो जी हाँ दोस्तों क्या कहा हमने फिर से सुनिएगा बदल जाओ वक्त के साथ या वक्त को बदलना सीखो मजबूरियों को मत कोसो हर हाल में चलना सीखो दोस्तो मैंने कहा दोस्तो कई दिन से जो है मैं इसक्री रिकॉर्डर के माध्धम से आपको सारी चीज़े दे रहा था मैंने कहा था दोस्तो कि आपकी क्लासिस चलेंगी तो जैसा कि मैंने कहा था दोस्तों और मैंने पोश्ट भी की थी फेस्बुक पर कि आज से आपकी एक नई क्लास सुरू हो रही है अगर आप अभी तक नहीं देखे तो कोई बात नहीं दोस्तों आपके वल वही क्लास देख लिजेगा जो आपके लिए इंपर्टेंट है मैं आ रहा हूं आप प्लेलिस्ट में जाएगा दोस्तों वहाँ पर जितनी भी मैराथन क्लास चली है जितनी भी मैराथन क्लास चली है उसको आप जरूर देख लिजेगा वो आपको बहुत उपयोगी रहेगी दोस्तों तो एक बार जल्दी से सब लोग कमेंट में आईए और एक बार सेर करिए दोस्तों अब मैं सेर करने के लिए नहीं कहूंगा याद रखेगा यह आपका करतब है आप सेर करिए आप लाइक करिए आप कमेंट करिए दोस्तों एक बार सेर कर दीजिए एक बार सेर कर दीजिए और सब लोग कमेंट में आईए और एक बार जय हिन लि और हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों जैसा कि आप जानते होंगे सुबा की जो हम लोग क्लास है वो है इंगलिस की क्लास जी हां दोस्तों सुबा 10 बजे दोस्तों इंगलिस की क्लास है और वहीं साम को दोस्तों 7 बजे साम को 7 बजे आपकी रिजिनिंग की क्लास है दो क्लास मैंने कहा दोस्तों अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे इंग्लिस के रूल और प्लस एडियन सेंड फ्रेजेस प्लस ओडबलू यस हमने आपको ओडबलू यस याद करने का तरीका बताया हमने आपको टॉप वन हंडेड वन वर्ड की सीट दे दी है अगर आप अभी तक उसको नहीं लिए दोस्तों तो आप एक काम करिएगा टेली ग्राम पर नीचे लिंक दी गई है टेली ग्राम चैनल पर आपको वह लिंक मिल जाएगी वहां से आप सो इंपर्टेंट वन वर्ड को देख लीजिएगा और उसको याद कर दीजिएगा उसी क्रब में आगे जो इडि अगن देखने के बाद पहले रूह ıl देखेंगे रू देखने के बाद इंपर्टेंट अनटोनेम और शेनव्त करने के तरीके मताएंगे दोस्तों मैंने heft नहीं है जो भी बच्षे हम से जुडे होंगे उनको व्रड हो रतने की ज़रुवत नहीं पढ़ी की दोस्तों जैस आपको वनवर्ड में लाष्ट में फोबिया मिल जाए दोस्तों तो आप оказon में केवल FEEL ढूघेगा FEEL मतलब होता है दोस्तूं डर उसी पराछ दोस्तों मैं ने बताया था कि अगर आपको ant में साइड मिल जाए तो उसाइड का मतलब होता है दोस्तों हत्या अर्थात इसमें फिर हम आप्सन में किल ढूड़ेंगे अर्थात मैंने ट्रिक बताई थी दोस्तों कि one word substitution कैसे याद करेंगे ये सारी चीजे हमने बताई थी और उसी क्रम में आज जो हम सीखेंगे दोस्तों आज हम सीखेंगे कि आर्थात अन्टोनेज में कैसे याद करते हैं चलिए दोसनों सुरू करते हैं आज आगला टॉपिक और उसमें सबसे पहले रूल पढ़ेंगे और रूल है दोस्तों चार में आप पहले में बताईए क्या होगा पहले में आप बताईए क्या होगा लिखा है दोस्तों दब्वाइस एंड गर्स है डन दियर वर्क जी हां दोस्तों पहले वाले में बताईए कि एरर किस पार्ट में हैं बहुत आसान है बने रही है हमारे साथ देखते रहिए लाइक करते रहिए बस आपका केवल इतना काम है मोबाइल को होरीजेंटल रखी रखिए आप से जो पूछा जाए वही बताईए फालतू का कमेंट ना करिए चलिए दोस्तों तो देख रहा हूं दोस्तों अभी तक किसी का जवाब नहीं आया पहले में बताईए क्या गर्स मतलब और लड़कियां लड़के और लड़कियां अपना कारे कर रहे हैं मतलब लड़के और लड़कियां अपना कारे कर रहे हैं दोस्तों आप लोग बताईए कि इसमें एरर कहां पर है इसमें एरर कहां पर है दोस्तों बताईए मैं देख रहा हूं दोस्तों अभी तक आपका कमेंट नहीं आया दोस्तों तो चलिए हम आगे देखते हैं दोस्तों अर्थात इसमें एरर क्या है पहले वाले में तो दोस्तों दब्वाइज आयेंड दगर्स लड़के और लड़कियां है तो यहां पर जो एरर है वो आपके सी पार्ट ऐसे है दुष्तों हैं डाइब गुतले लुएए दूसरे का बताएं दोस्तों आपने डेख लूँ की आप लोग कितना पढ़रे हैं दोस्तों आज के बाद कोई भी पूछेगे दोस्तों आप बिल्कुल बता देंगे तो आप लोग बताईए कि दूसरे वाले में क्या आए रहे हैं दोस्तों ब्रेड आएंड बटर आर लाइक्ट बाई एब्रीवन तो दोस्तों देख रहा हूं ठीक है बहुत सारे बच्चे सही जवाब दे रहे हैं तो इसमें दोस्तों होग क्या ब्रेड आएंड बटर जब भी ब्रेड आएंड बटर दोस्तों यह पूरा एक है ब्रेड आएंड mentioned philosopher and guy in do have got no error ये बताना है दोस्तों इसमें Yakalyanes tcm캅 बतायों दोस्तों टीसरे में बताये देखता हूँ कि क्या आप सहीb कर पाते हैं कि नहीडोस्तों तीसरे में बताईये मैं देख रहा हूं आप सब नाम लोगा दोस्तों नाम लेकिन आज नहीं लोगा नाम आपका कर लोंगा जितने बच्चे कमेंट कर रहे हैं दोस्तों नाम उनका कल लिया जाएगा आज सिर्फ देखूंगा आज किसी का नाम नहीं लिया जाएगा दोस्तों तो देख रहा हो दोस्तों बिल्कुल सही बता रहे हैं आप देख रहा हो कुछ बच्चे बिल्कुल सही बता रह आगे चब रूल पर सर्च करेंगे तो में बताएं कैंगे क्यूं फोगा वह ऀंचाओं दोस्तों हो इस बाय एंड इच गर्ल वास दे अर इनदा पार्टी आफ दीजिजे लिर्वा-णमत दूसद् friendly यह बता दीजर मेरा दिल जीत लिजे दूस्तों में जान जाऊँगा कि हाँ आप लोग सचर में महिनत की है दोसटों आप लोग कल इग्जाम हो जाएगा तो इसमें से आप कितना कर सकते हया अगर यही इसी च्ण चार से में देख के के आपको कितना कर पाएंगी दिस्तों तो बिल्कुल नहीं परशाण होनेक जोटतिने जिसको एक भी नहीं आया उसको भी और जिसको सब आ गया उसको कोई दिकत नहीं है हमारे साथ बने रही है आपको निश्ची थी उसका फाइदा जरूर मिलेगा दोस्तों तो ठीक है देख रहा हो तो चोथे वाले में No Error है दोस्तों आईए हम रूल पर चर्चा करते हैं आखिर ये ऐसा है क्या क्या हो रहा इसमें दोस्तों आईए हम चर्चा करते हैं कर दीजिए कमेंट करने की जरूरत नहीं है दोस्तों हमारे साथ आप पढ़ते चलिए लिखते चलिए तो देखिए दोस्तों रूल नमबर एक क्या है सुनिएगा राधा आइंड सीता आर कि गोई टू मार्केट राधा एंड सीता आर गोईन टू मार्केट तो दोस्तों यहां से हम क्या देख रहे है रूल नमबर एक में लिखना है अभी आप मत लिखिएगा जब में रूल लिख नोंगा तब लिखिएगा अभी आप इसको समझी यह क्या है आपका दोस्तों नाउन है यह क्या है आपका नाउन है यह क्या है और यह क्या है दोस्तों हेल्पिंग वर्ब है किसी को कोई दिखकर इतना तो सब जानते होंगे दोस्तों बिलकुल परशामत हो यह आज से English का डर एकडम खतम आज से English का डर एकडम खतम दोस्तों Like करते रहे Share करते रहे दोस्तों बस केवल दो काम आपका है और horizontal रखकर आप Like कर सकते हैं दोस्तों तो चलिए देखते हैं राधा आइंड सीता अर्थार दोस्तों यादि दो नाउन सुनिएगा रूल सुनिएगा दोस्तों यादी दो नाउन यादी दो नाउन दोस्तों आएंड से जुड़े हूं किसे जुड़े हूं दो नाउन आएंड से जुड़े हूं यहाँ पर थोड़ा हो सकता है कम दोस्तों मैं बोल रहा हूं उसको लिख लीजिगा यादी दो नाउन आएंड से जुड़े हूं दोस्तों और वो दोनों नाउन चाहे दोस्तों सिंगुलर हूं हो सकता है दोनों नाउन सिंगुलर हूं दोस्तों और वो सकता है दोनों नाउन प्लियूरल हूं तो बिलकुल भे परिशान मत हुए को दोस्तों अगर दो नाउन आएंड से ज रूल नमबर एक यही है दोस्तों हमारे साथ आप लिखते चलिए याद रखिएगा मैंने कहा दोस्तों 40 दिन का सफर है 40 दिन में 20 में से 16 प्लस आपका हाईगा याद रखिए देखिए दोस्तों राधा एंड सीता देखा क्या हमने यहाँ पर भी नाउन है यहाँ पर भी नाउन है अगर दो नाउन दोस्तों अगर दो नाउन आइंड से जुड़े होंगे तो वहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब लगेगी दोस्तों हेल्पिंग वर्ब जो लगेगी वो क्या लगेगी दोस्तों plural helping verb लगेगी rule number 1 है दोस्तों error क्या देंगे दोस्तों यहीं पर r की जहां पर edge कर देंगे यहीं पर r की जहां पर edge कर देंगे और आप से error पूछ लिया जाएगा तो याद रखिएगा जब दो noun दो singular noun दोस्तों and से जुड़े हों तो यहां पर दोस्तों plural helping verb का प्योग करते हैं किसी को कोई दिक्कत किसी को कोई दिक्कत तो आगे देखिए दोस्तों जैसे he and see he and see was doing their work जी हां दोस्तों he and see was doing their work बिल्कुल भी पलशान होने के जरूते हैं दोस्तों क्या देख रहे हैं हम यहां पर दोस्तों he लिखा है अर्थात यह भी noun है आपका यहां पर c लिखा है यह भी noun है और दो noun दोस्तों and से जुड़ा है किसी जुड़ा है and से जुड़ा है और दो noun and से जुड़ा है मैंने कहा दोस्तों कि जब दो noun आइंड से जुड़ा होगा तो यहाँ पर वाज नहीं होगा दोस्तों क्या हो जाएगा प्लियूरल हेल्पिंग वरभ हो ॹजाएगी अर्थात यहां पर क्या हो जाएगी दोस्तों ॵेर हो कि मैंने कहा दोस्तों कि हमारे साथ बने रही है और आपको सब कुछ समझ में आएगा आगे चलते हैं दोस्तों पहला रूल समझ में आ गया ना आगे चलते हैं दोस्तों रूल नंबर दो पर देखते हैं रूल नंबर दो में क्या है आपके लिए जी हां दोस्तों रूल नंब अगर ये रहेगा तो इसके साथ हमेशा plural helping verb का प्रियोग करेंगे अभी अभी हमने पढ़ा यही पहला rule पहला rule हमने पढ़ा दोस्तों noun plus and plus noun अगर रहेगा तो इसके साथ plural helping verb का प्रियोग करते हैं अभी मैं बता रहा हूँ दोस्तों से जुड़े हूं क्या बता रहा हूं सुनिएगा रूल नंबर दो दोस्तों यदी यदी दो नाउन कि ऐंड से जुड़े हूं और वे दो नाउन ज़ड़े हूं और वे एक ही चीज को एक ही वस्त को बीच में यदि दो नाउन आइंड से जुड़े हो और वे एक ही व्यक्त के बारे में बताएं एक ही बिचार के बारे में बताएं क्या बताया हमने सुनिएगा कि एक ही व्यक्त के बारे में बताएं एक ही बिचार के बारे में बताएं या एक ही वस्त के बारे में बताएं हमने तीन ची वस्त कामा बिचार कामा व्यक्ति के बारे में बताएं तो वहां सिंगुलर हिल्पिंग वर्ब लगेगी क्या बताया दोस्तों रूल वन का हमने अपवाद बता दिया रूल वन का हमने उल्टा बता दिया क्या बताया सुनियेगा अभी अभी हमने कहा दोस्तों कि अगर आपका नाउन दो नाउन अगर एंड से जुड़ा रहेगा दोस्तों तो उसके साथ प्लियूरल हेल्पिंग वर्ब रहेगी यह हमने रूल वन बताया दोस्तों यह हमने रूल वन बताया वहीं दोस्तों रूल दो में हम क्या बता रहे ह कि यह दो नावन एंड से जुड़े हो और वे क्या चीज कह रहा है और वे और वे एक ही वस्तु सुनिएगा एक ही वस्तु के बारे में बताएं एक ही विचार के बारे में बताएं और एक ही व्यक्त के बारे में बताएं तो वहां पर सिमिलर हिल्पिंग वर्ब लगेगी तो देखते हैं में एक्जामपल से दोस्तों सुनिएगा जैसे आप जानते होंगे दोस्तों राइस और करी rice and curry मतलब क्या हुआ दोस्तों कड़ी चावल कड़ी चावल ये एक चीज है दोस्तों आप सोच रहे हैं दोस्तों कड़ी अलग है चावल अलग है तो दोस्तों कड़ी चावल अलग नहीं है इसकी जोड़ी है दोस्तों जैसे एक दिन मैं बताया था दोस्तों कही चावल की जोड़ी है तो कुछ बच्चे कह रहे थे किसर राम और सीता की भी जोड़ी है तो दोस्तों मैंने क्या कहा आप सुन नहीं रहे हैं एक ही वस्तु हो तो क्या राम सीता वस्तु है दोस्तों नहीं है न एक ही विचार हो क्या राम सीता विचार है क्या नहीं है एक ही व्यत्ती हो क्या राम सीता एक ही व्यत्ती है नहीं है तो इसी लिए राम सीटा के साथ प्लियूरल ही लगेगा तो मैंने क्या कहा दोस्तों कि अगर एक ही व्यक्ति एक ही वस्त विचार अगर रहेगा तब आपका यहाँ पर सिंगूलर हिल्पिंवर्ब रहेगी राइस एंड करी चावल और करी दोस्तों आर एक टेस्टी डिस आर आर एक टेस्टी डिस जी हाँ दोस्तों यही रहेगा और कह देगा कि इसमें आप एरर बताएए यही रहेगा और कह देगा दोस्तों कि इसमें आप एरर बताएए तो आप बताएए कि इसमें कहां परे रहोंगी दोस्तों मैंने कहां दोस्तों कि आयसा अगर रहेगा दिसके साथ सिंगुलर हिल्पिंग वर्फ लगे अर्थाथ दोस्तों यहां पर आर नहीं होगा क्या हो जाएगा ृज ऑ जीया generous अक आठी जैसे कमिंग दा मनेजर और डारेक्टर आर कमिंग अब इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों दा मनेजर और डारेक्टर आर कमिंग ये रूल अभी आगे भी आपको मिलेगा वहां दूसरे रूप टाइप में मिलेगा यहाँ पर आप देखिए तो दोस्तों दा मनेजर और डारेक्टर अगर दोस्तों एक की पहले दा लगा रहेगा तो वो एक ही व्यक्ति रहेगा अर्थाथ, मैनेजर भी वही है, डारेक्टर भी वही है, जब दोनों एक ही हैं दोस्तों और अर्थाथ, जब एक ही व्यक्ति के बारी में बताया जाए, एक ही व्यक्ति के बारी में बताया जाया यहां पर और नहीं होगा दूस्तों क्या हो जाएगा इज हो जाएगा किसी को कहीं भी कोई भी समझ सब्सक्राइए जैसे एक वर्ड ऑट देखता हूँ दोस्तों एक पर देखता हूँ और क्या है दिखिये गर्णतों कि दा होसा सबहुआ एंड टैरेज दा हार्स एंड करीज आर नाट इवाइलीवल और नाट इवाइलीवल टूडे क्या कह रहा है देखें दूस्तों दा हार्स दा हार्स एंड करेज होगा दूस्तों दा हार्स एंड करेज इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है दोस्तों घोडा गाडी घोडा गाडी इसका पूरे का मतलब होता है दोस्तों घोडा गाडी दा हार्स मतलब घोडा और करेज मतलब गाडी दा हार्स एंड करेज घोडा गाडी दोस्तों ये पूरा एक हर साइंड करेज एक वस्तु है तिसी लिए इसके साथ दोस्तों आर्थ नहीं लगेगा इसके साथ क्या हो जाएगा इज हो जाएगा बताइए समझ में आयक नहीं दो तो मज़ा आई होते एक बार जय ही लिखिए एक बार जय ही लिखिए दोस्तों लगना चाहिए कि आप सब रूल नमबर दो तो रूल नमबर एक और रूल नमबर दो में क्या अंतर है आपने देखा कि नहीं दोस्तों रूल नमबर एक और दो में क्या अंतर है आपने देखा कि नहीं दोस्तों तो दोस्तों मैंने कहा कि आप बस सर्फ रोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में हैं देखना जोर कितना बाजुए कातिल में है देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है तो लग जाए दोस्तों दिन रात एक कर दीजिए और लगना चाहिए कि आप सभी एरफोर्स की स्टूडेंट है पढ़ने वाले स्टूडेंट है और इस बार सेलेक्शन लेके रहना है दोस्तों रूल नमबर तीन पर देखिएगा दोस्तों रूल नमबर तीन अभी अभी जो हमने बताया उसी से स्रेलेटेर है अभी अभी हमने बताया एक लास्ट में मैंने लिख दिया था मैंजर वाला वही है दोस्तों सुनिएगा अभी अभी यानि कि यदि दो नाउन यदि दो नाउन आएंड से जुड़े हूँ और और उनमें से एक के पहले एक के पहले आल्टिकल लगा हो तो दोनों नाउन एक ही व्यक्ति को संकेत देते हैं तथा यदि दोनो नाउन के पहले आल्टिकल लगा हो तो दोनो नाउन अलग अलग व्यक्ति को संकेत देते हैं आएसी स्थिती में प्लियूरल हेल्पिंग वर्ब लगेगी और यहां पर दोस्तों आएसी स्थिती में हैत सि costs Oui तवरूल हेल्पिंग वर्ब है लगेगी जी हां दोस्तों हम ने रूल नंबर तीन में दो लोग में बता दीया। मैंने दो रूल लिख दिया पहला रूल लिख दोस्तों कि यदि आप नाउन and से जुड़े हूँ यदि दो नाउन and से जुड़े हूँ और उनमें से किसी एक के पहले आर्टिकल लगा हूँ आर्टिकल के बारे में हमने बताया था अगर आप ने नहीं देखा दोश्टो तो Lucent का निचोर में देख लीजेगा उसमें मैने बताया है कि article का मतलब क्या है एए अयन दा होता है अगर दोस्तो किसी एक noun के पहले आर्टिकल लगा है दूसरा noun वैसे लिखा गया है तो जान लिजीगा किTwo noun एक ही व्यक्ति को संकेति करते हैं वहीं दोस्तों अगर दोनों noun की पहले आर्टिकल लगा होगा तो वह धूना उनको संकेत करेंगे दो लोगों को संकेत करेंगे तो वह वहाँ पर दोस्तों प्लिवरल लगे गार वहाँ पर सिंगुलर लगेगा यह एक्जामपल से समझते हैं सुनिएगा दा मैनेजर आइंड प्रिंशिपल आर गोईंग अब सुनिएगा दोस्तों दा मैनेजर एंड दा प्रिंशिपल आर गोईंग इसमें बोल देगा कि क्या एरर है दोस्तों इसमें बोल देगा क्या एरर है तो मैंने इतना बताया दोस्तों आप बताये चलिए A, B, C आप बताईए दोस्तों मैं देखता हूँ कौन सा बच्चा बताता है कि इसमें error कहाँ पर है दोस्तों D आपका जान लीजिए no error है आप comment करिए चलिए मैं देखता हूँ कि क्या आपको समझ में आया दोस्तों इतनी देर मैं बताया क्या आप समझे क्या आप वो नियम समझ गए दोस्तों तो देखी देखता हूँ कि कौन बच्चा सही जवाब देता है अर्थाद the manager and the principal are going तो देख रहा हूँ दोस्तों हाँ बिलकुल सही जवाब है अभिशेक आपका सही जवाब है गौरो सही जवाब है बिशाल सही जवाब है बिलकुल सही दोस्तों अर्थाद the manager and the principal are going तो यहाँ पर होग क्या दोस्तों आर नहीं लगेगा यहाँ पर आर नहीं लगेगा दोस्तों क्या हो जाएगा इज हो जाएगा हमने क्या कहा दोस्तों ये भी आपका noun है ये भी आपका noun है and से जुड़ा है और एक noun के पहले दोस्तों क्या लगा है article लगा है एक noun के पहले article लगा है हमने कहा दोस्तों अगर दो noun and से जुड़े हों और एक noun के पहले article लग जाएगा तो इसका मतलब यह हुआ कि ये दोनों नाउन एक ही व्यक्ति को संकेतित कर रहे हैं इसका मतलब कि जो व्यक्ति मनेजर है वही व्यक्ति प्रिंसपल भी है जो व्यक्ति मनेजर है वही व्यक्ति प्रिंसपल भी है इसका मतलब कि ये दोनों एक ही व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं इसलिए यहाँ पर क्या होगा दोस्तों इज होगा वही अगर यही चीज यही वाक्ष रहेगा दोस्तों और थोड़ा सा डिफरेंस कर देंगे यही कि the manager and the principal are going तो इसमें कोई एरण नहीं दोस्तों यह आपका सही है इसमें आपका कोई एरण नहीं होगा अर्थाद क्या देख रहें दोस्तों the manager and the principal अर्थाद दो नाउन है मैंने क्या कहा दोस्तों दो नाउन है और दोनो नाउन के पहले आपका article लगा है दोनो नाउन के पहले article लगा है तो हमने कहा दोस्तों क्या कहा कि यदि दो नाउन के पहले article लगा हो यदि दोनों नाउन के पहले आर्टिकल लगा हो तो देख रहें दोस्तों इसके पहले भी आर्टिकल इसके पहले भी आर्टिकल अगर दोनों नाउन के पहले आर्टिकल लगा हो तो इसका मतलब यह हुआ कि दोनों कि दोनों अलग अलग व्यक्ति को संकीति करते हैं इसका मतल करिएगा offline comment करिएगा मैं कल आपको एक बार फिर से अच्छे से समझा दूंगा कहीं भी कोई भी दिक्कत हो दोस्तों अपनी problem आप offline comment करिएगा बाद में comment करिएगा class खतम हो जाने के बाद मैं आपका comment देखूंगा दोस्तों जिसका प्रस्ण रहेगा उसका अगले दिन डिसकस किया जाएगा तो दोस्तों समझ में आ गया होगा तो चलते हैं आगे देखते हैं दोस्तों ये दोनों हमने बता दिया तो तीन रूल आज हमने देखा दोस्तों और अगला रूल देखते हैं चौथा रूल क्या है सुनिए गा चौथा रूल क्या है दोस्तों आप हमारे साथ लिखते चलिए आप हमारे साथ लिखते चलिए दोस्तों रूल नमबर चार पल देखते हैं चौथा रूल हमारे पास क्या आता है बिल्कुल भी परेशान मत हुए दोस्तों बिल्कुल भी परेशान मत हुए इसी तरह का प्रस्न आता है इसी तरह का प्रस्न आता है तो दोस्तों देखिएगा जिन्दगी की हर एक कहानी बेसर हो जाएगी हम न होंगे तो ये दुनिया दरबदर हो जाएगी पाउ पत्थर करके छोड़ेगी अगर रुक जाओगे चलते रहे तो जमी भी हम सफर हो जाओगे रोल नमबर 4 देखते हैं दोस्तों रूल नमबर 4 में क्या है सुनिएगा जैसे हमने कहा दूसतों दौ चीज न परलस प्लियूरल नोवन प्लस दयूरला दशाएगा अगर कहीं आपको न मिल जाये और ये पूरा एकसा लिखा हो दोस्तों ये पूरा एक साथ लिखा हो तो सुनिएगा पूरा अगर एक साथ लिखा हो तो क्या करना है सुनिएगा इसके साथ दोस्तों सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का प्रियोग करते हैं इसके साथ दोस्तों सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब का प्रियोग करते हैं लेकिन वहीं पर वहीं पर अग दोस्तो plural helping verb का प्रियोग करते हैं इसके साथ plural helping verb का प्रियोग करते हैं अगला rule है rule number 4 है दोस्तों इसको लिख लीजेगा आप लोग rule number 4 है दोस्तों इसको आप लोग लिख लीजेगा कहीं कोई दिक्कत नहीं है हमारे साथ आप बने रहिए आईए example से इसको समझते हैं दोस्त कंडिडेट अर कपले यहां पर आप और नहीं होगा दोस्तों में हो जाएगा क्या हो जाएगा इज हो जाए Гा कुंक्य मैं यहां वहँ अगर हम आगे बात करें वहीं अगर हम आगे बात करेंने दोस्तों तो जैसे जैसे more persons more persons than one more persons than one बहुत से आदमियों में से एक दोस्तो Пон해 कम आ रहा है तो में Ёआका आ का जो अगर आपको मो मिल जाए उसके सार्खो उस्तो प्लीूरल हेल्प इल्पींवरोपलूरल नर्मिल जा अर्ठात persons लोग दो स्टों बहु अचन का नाउन है और इसके साथ दोस्तों हम singular helping verb का प्रयोग नहीं और किसका प्रयोग करते हैं plural helping verb का प्रयोग करते हैं अथात यहां पर क्या हो जायेग से zmian दोस्तों यहां पर ने कहा कि आप मेरे साथ लगे रहें दोस्तों आप मेरे साथ लगे रहें और निश्य थी आपको सफलता जरूर मिलेगी दोस्तों तो ये था हम लोगों का रूल दोस्तों ये था हम लोगों का रूल और आगे चर्चा करते हैं दोस्तों आगे चर्चा करते हैं और आगे है दोस्तों तो जैसे पहला वर्ड पहला वर्ड आपके लिए है दोस्तों एबंधन तो दोस्तों देखिए बंधन बंधन सुनिएगा बंधन बंधन थिक तो बंधन का मतलब क्या हुआ तो बंधन बंधन का मतलब हो गया दोस्तो पकर रखना बांध कर रखना तो ए लग गया दूस्तों मैंने कहा कि kicked यह कि जब भी किसी वांगे में अगर ए मिल जाये यह फिर सक्षा प्रीक्स मिल जाये दुस्तों तो प्री फिक्स का काम होता है कि एंटोनिम में बतना अर्थात एबंडन एबंडन का मतलब होता है जोस्तों त्याग देना जी हां दोस्तों एबंडन का मतलब होता है जोस्तों त्याग देना या फिर दोस्तों का मतलब होता है जोस्तों त्याग देना या फिर दोस्तों फॉर सेक करना कि फॉर्सेक का मतलब यह होता है दोस्तों त्याग देना तो याद रखिएगा चाहे आपको फॉर्सेक मिल जाए चाहे आपको गीवप मिल जाए चाहे आपको एवेंड़ मिल जाए यह तीनु दोस्तों सेनोनिम है एक ही व्यक्ति है एक ही व्यक्ति नहीं दोस्तों एक ही अर फकर लेना किसी को यह फिर दोसटों रिटेन करना रिटेन करने का मतलब भी होता है जोस्तों किसी को फकर लेना तो चाहिए आप कहिए C Could और अगर आप आप界्व की बात करी विद्टों तो मैं कोई दिकपा ही नहीं जोस्तों मज़ाा एक नहीं दोस्तों अगने लाइक जरू करिएगा मजा यह लाइक जरू करिएगा चलिए अगले वर्ड पर चलते हैं दोस्तों दूसरे वर्ड पर चलते हैं दूसरा वर्ड सुनिएगा दूसरा बर देखिए दोस्तो एबाउमिनेशन जी हाँ दोस्तो एबाउमिनेशन का मतलब क्या हुआ दोस्तो किसी व्यक्ति से घ्रिडा करना जी हाँ दोस्तो का मतलब दोस्तों हेट करना किसी को क्या करना दोस्तों हेट करना दोस्तों किसी को डिसलाइक करना जी हां दोस्तों किसी को डिसलाइक करना किसी को दोस्तों हेट करना मतलब दोस्तों घृड़ा करना घृड़ा करने का अगर आपोजिट पूछा जात क्या बताएंगे आप सब से पहला वर्ड बता ही निए गुरुजी लब करना किसी को प्रेम करना किसी को लब करना दोस्तों किसी को लाइक करना किसी को लब करना यह क्या हो जाएगा इसका अपोजिट हो जाएगा रथात यह हो जाए क्या दोस्तों एंटोनीम हो जाएगा कहीं कोई दिक्कत हो दोस्तो मारे साथ लिखते चलिएगा आज की क्लास में कल की चलेगी उसमें की परेशान मत हो यह इगा बस आप हमारे साथ पढ़ते चलिए दोस्तों कहीं कोई दिक्कत नहीं है मैंने कहा की क्रेक्षन आपका जो है सब हो गया है सीट आज आ नहीं पाई इसी वज़ेस थोड़ा दिक्कत रहेगी लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों सुनिएगा आगे कि अब्यूदेंट का मतलब होता है दोस्तों प्रस्चूर मात्रा में मतलब देखिये जो पंडि जवाल नहरू वाला चैप्टर था क्लाश 10 में अगर आप लोग पढ़े हो तो दा गंगा चैप्टर था उसमें पंडि जवाल नहरू ने बताया है कि इंडियान पीपल गेम मी more love and affection या फिर abudent measure मतलब परियात मात्रा में बहुत ज़्यादा दोस्तों तो अर्थात क्या हो जाएगे दोस्तों abudent का मतलब प्रशूर हो गया या फिर overflowing हो गया ओबर फ्लोविंग या फिर दोस्तों ample ample का मतलब भी होता है दोस्तों प्रशूर मात्रा में वहीं दोस्तों अगर normal की बात की जाए अर्थात दोस्तों इन्सफीसियेंट का मतलब होता है दोस्तों परियाप्त मात्रा में अर्थात जितना हम को चाहिए हो बराबर मात्रा में अर्थात ना तो ज्यादा ना का तो प्रशूर मात्रा का पोजिट क्या हो जाएगा दोस्तों इन्सफीसियेंट वहीं एबुडेंट का क्या हो जाएगा ओबरफिलो बिंग या फिर अपल किसी को कहीं दिक्कत हो दोस्तों बताईए यह आपका वर्ड नमबर 3 था वहीं अगर हम चोथे वर्ड की बात करें दोस्तों तो चौथा वर्ड की है देखिएगा चौथा वर्ड सुनिए गा दोस्तों एक्यूज करना एक्यूज करने का मतलब होता है दोस्तों आरोप लगाना किसी पर आरोप लगा दीजिए आप एक्यूज कर दीजिए दोसी ठहरा दीजिए ब्लेम कर दीजिए उस पर दोस्तों ब्लेम करना किसी को किसी को ब्लेम करना मतलब आरोप लगाना उस पर एक्यूज करना आरोप लगाना दोसा रोपण करना दोस्तों तो ये सारी चीजें हैं दोस्तों वही अगर हम आगे बात करें दोस्तों किसी पर दोस्तों चार्ज करना चार्ज करने का मतलब भी होता है दोस्तों क्या होता है आरोप लगाना किसी को इंडेक्ट करना दोस्तों इसका मतलब भी आरोप लगाना होता है तो आप लिख सकते हैं दोस्तो victim लिख सकते हैं यह भी आपका important वर्ड है Quin ला दोस्तों चाहे blame करना चाहे लेक्यूच करना अगर हम बात करने एंटोनृकिक की दोस्तों तो देखिए दोस्तो आरोब करना और दोस्मुक्त करना दोस्मुक्त करने का मतलब होता है दोस्तो डिफेंड या फिर दोस्तो सेव करना बचाना तो आरोब लगाना आरोब का उल्टा हो गया दोस्तो बचाना या फिर सुरक्षित रखना किसी को कहीं दिक्का था दोस्तों कि किसी इप में करा सुथ दोस्तों बताइए तो यह चार वर्ड था दोस्तों आगे देख लिएते एक और देख लेते दोस्तों पांचमा वर्ड देखते हैं ना वह हैं और आगे देखते हैं आगे देखते हैं दोस्तों सुनिएगा ठीक है दोस्तों सुनिएगा Ambition अगला वड़ देखिए दोस्तों Ambition और Ambition का मतलब क्या होता है दोस्तों सुनिएगा Ambition का मतलब होता है दोस्तों किसी की महत्वा कांचा को Ambition कहते हैं दोस्तों किसी की महत्वा कांचा को Ambition कहते हैं और Ambition का अगर हम दोस्तों सेनोनिम की बात करें Ambition के अगर हम सेनोनिम की बात करें दोस्तों सुनिएगा मात्व आकंच्क कि अगर हैं अब कैंच्ट कि दिजायर वहीं दोस्तों अगर हम बात करें आपोजिट वर्ड की तो इन इन डिफ्रेंस दोस्तों इन रुब जाएगा स्पेलिंग देखते हैं इन डी आई यफ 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 का मतलब होता है दोस्तों इच्छा तो अनिच्छा ठीक इन लग गया इन का मतलब होता है मैंने कहा दोस्तों अपोजिट तो इन डिफ्रेंस का मतलब होता है दोस्तों क्या हुआ इक्छा तो यह था दोस्तों पाचवर्ट एंक्टोनिम सेनोनिम का मैंने पाचवर आज देखा दोसतु एंक्टोनिम 5 वर्ट देखा आज थोड़ा को दिक्कत हो सकती है मैंने कहा दोस्तों तो आप हुमारे साथ बने रहें तीन चाहर दिन में आपको ऐसे लगएगा कि हाँ आपको कुछ फाय क्या जरूर हो रहा है है तो तो तीन-चाहर दिन आप नमारी साथ बने रहें गार आए हम लोग से देखते हैं दोस्तों जैसे साइड साइड का मतलब होता है दोस्तों हत्या साइड देखते हैं दोस्तों साइड का मतलब होता है दोस्तों हत्या जैसे पाइट्री साइड साइड का मतलब होता है दोस्तों हत्या अगर साइड आपको मिल जा है तो आपको आप्सन में केवल किल मतलब हत्या पैट्री साइड पिता की हत्या वहीं दोस्तों मैट्री साइड मैट्री साइड का मतलब माता साइड मतलब हत्या माता की हत्या वहीं दोस्तों सोरी साइड और सोरोरी साइड का मतलब होता दोस्तों सोरोरी मतलब बहन साइड मतलब हत्या बहन की हत्या वहीं दोस्त किस्ट और और आगे बात करें दोस्तों तो सुनिएगा। सुंसाइड का मतलब हथ्या तो अर्थाव अगर आपको साइड मीरहन मने तो साइड का मतलब हे हथ्या एक वर्ड से हम इतना वर्ड याद कर लिए देख लिए पाइटरी साइड पिता की हत्या मैटरी साइड मात्वा की हत्या सुरोरी साइड बहन की हत्या वीरी साइड पत्नी की हत्या सुसाइड स्वयम की हत्या वहीं अगर हम फेली साइड की बात करें तो फेली साइड का मतलब होता है बच्च्ची की हत्या जो होती है दोस्तों फेली साइड होता है तो यह सारी वर्ड है दोस्तों बिलकुल भी इंग्लिस से डरने की जरूरत नहीं है दोस्तों कल से आपको और मजा आएगी तो आज हम अपनी क्लास को यहीं पर रोकेंगे दोस्तों लेकिन कल से आपको बहुत अच्छी क्लास मिलेग कि तो मजा आये हो दोस्तों तटेश नहीं लिखे तệc लोग एक बार जो ही हु दोस्तों और कोई भी डाउट हो घंठा मने के बाद आप ना विचिए गा आपका डाउट कर बताया जाएगा दोस्तों तो बिल्कुल भी परशान मत झाल